जादुई कालीन। उस शाम को एक अजीब घटना घटी। विकी और दिव्या टेलीविज़न पर क्रिकेट मैच देख रहे थे। विकी की आँखें पर्दे पर जमी हुई थीं और वह कटोरी में से चिप्स निकालकर खा रहा था।
आउट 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 आउट
चिल्लाते हुए वह उछलने लगा। उत्साह में उसके हाथ से चिप्स नीचे गिर गए। इसके पहले कि वह उन्हें उठाता, वह गायब हो गए।
वाह, बहुत ही स्वादिष्ट।
बड़ाई करती हुई एक आवाज़ सुनाई दी।
दीदी, ये कालीन तो बोल रहा है।
विकी धीरे से फुसफुसाया। उसकी आवाज़ काँप रही थी। दिव्या ने हाँ में सिर हिलाया। उसे भी आवाज़ सुनाई दे रही थी।
सुनो,
उसने कालीन की ओर देखते हुए पूछा।
तुम कौन हो? मैं अज़ीज़ हूँ, इस कालीन को बनाने वाले बच्चों में से एक।
जवाब आया।
तुम तो एक छोटे बच्चे जैसे प्रतीत हो रहे हो। तुमने यह कालीन कैसे बनाया होगा?
दिव्या ने अविश्वास से पूछा।
मैं तो फिर भी बड़ा हूँ। मुझसे भी छोटे बच्चे ये काम करते हैं।
अज़ीज़ ने उदास स्वर में जवाब दिया। विकी पूछने लगा।
कहाँ?
अज़ीज़ ने कहा।
कालीन के कारखानों में, जहाँ मैं रहता हूँ।
दिव्या ने पूछा।
तुम वहाँ रहते हो तो तुम्हारी आवाज़ यहाँ कैसे आ रही है? वो क्या है कि एक दिन जब मैं ये कालीन बुन रहा था, तभी मैंने दिन में एक सपना देखा। मुझे लगा कि जिन लोगों ने ये कालीन खरीदा है, वे मुझे भी अपने घर ले आए हैं। जब तुम्हारी माँ ये कालीन खरीद कर लाई, मेरा सपना भी साथ यहाँ चला आया।
विकी जानने के लिए उत्सुक था, उसने कहा।
वैसे तुम हो कहाँ? असली रूप कहाँ है तुम्हारा? वहीं कारखाने में।
विकी ने फिर पूछा।
क्या तुम वहाँ खुश नहीं हो? खुश? वहाँ हमें सुबह पाँच बजे से लेकर रात आठ बजे तक काम करना पड़ता है। केवल दोपहर में खाना खाने के लिए एक घंटे की छुट्टी मिलती है। जब काम खत्म होता है, तब तक हम इतना अधिक थक चुके होते हैं कि खेलने का सवाल ही नहीं उठता। लेटते ही हमें नींद आ जाती है।
तुम्हारा मतलब है कि तुम स्कूल नहीं जाते?
विक्की को थोड़ी जलन होने लगी।
हम तो जाना चाहते हैं, लेकिन हमारे घर वाले बहुत गरीब हैं ना। वे हमें स्कूल भेजना तो दूर खाना तक नहीं खिला पाते। उन्होंने यह सोचकर हमें यहाँ भेज दिया था कि यहाँ हम कुछ ठीक से रहेंगे। उन्हें पता नहीं कि यहाँ हमारे साथ कितना बुरा व्यवहार होता है। काश काश मैं अपने घर जा पाता।
उसकी आवाज़ में सिसकियाँ मिली हुई थीं। विक्की खुद भी रुआंसा होकर बोला।
दीदी, अज़ीज़ तो रो रहा है। अज़ीज़, रो मत, हम तुम्हारी मदद करेंगे। हम तुमसे तुम्हारे असली रूप में कैसे मिल सकते हैं?
दिव्या ने पूछा।
हाँ?
अज़ीज़ ने अनिश्चयपूर्वक कहा।
अगर तुम लोग कारखाने आओ तब शायद।
वह चुप हो गया। दिव्या ने ठान लिया कि वह अज़ीज़ से अवश्य मिलेगी। शाम हो चुकी थी। मेहरा जी दफ्तर से आ चुके थे। जैसे ही वे कमरे में आए, दिव्या दौड़कर उनके पास पहुँची और बोली,
हम लोग कालीन का कारखाना देखना चाहते हैं।
मेहरा जी ने कुछ सोचा और फिर बोले हाँ, ठीक है, तुम्हें रविवार को कारखाने ले जाएँगे। बच्चों को रविवार तक इंतज़ार करना भारी पड़ा। अज़ीज़ भी बहुत उत्साहित था।
तुम लोग मुझे करघे पर काम करते हुए देखोगे।
उसने बताया,
मलिक साहब किसी को भी करघे देखने की अनुमति नहीं देते, क्योंकि वे किसी को पता नहीं चलने देना चाहते कि यहाँ बच्चे काम करते हैं। अगर उन्हें लगे कि तुम उनकी कालीन खरीदोगे तब वे तैयार हो सकते हैं।
कारखाने की ओर जाते समय बच्चों ने ये सारी बातें अपने मम्मी पापा को बता दी थीं। वहाँ पहुँचने पर एक मोटे अधेड़ व्यक्ति ने उनका स्वागत किया। दिव्या ने धीरे से विक्की को बताया,
यही होगा मलिक।
आइए आइए, स्वागत है, क्या कोई कालीन खरीदेंगे? वह उन लोगों को अंदर कमरे में ले जाते हुए बोला। उस कमरे में हर रंग और आकार के कालीन रखे हुए थे। कुछ कालीन देख चुकने के बाद श्रीमती मेहरा ने कहा,
मेरे बच्चे देखना चाहते हैं कि ये कालीन कैसे बनाए जाते हैं। अब क्या आप दिखा सकते हैं?
उस व्यक्ति के चेहरे पर सतर्कता के भाव आ गए। श्रीमती मेहरा ने तुरंत एक लाल कालीन को छूते हुए कहा,
ये वाला बढ़िया है।
उन्होंने मेहरा जी की ओर मुस्कुरा कर देखा। उस आदमी का चेहरा चमक उठा। हाँ हाँ मैडम, आपकी पसंद बहुत अच्छी है। वह उसे लपेटने लगा।
हम अभी बाद में तय करेंगे।
श्रीमती मेहरा ने कहा।
पहले हम करघा देखेंगे।
वह आदमी थोड़ा हिचकिचाया। उसकी इच्छा तो नहीं थी, फिर भी अगर सौदा पटता है तो। ज़रूर, मुझे खुशी होगी। यहाँ से आइए। अंत में उत्साह दिखाते हुए बोला। वह उनको आँगन के पार एक संकरे रास्ते से होता हुआ एक धीमी रोशनी वाले कमरे में ले गया। बाहर की तेज धूप में रहने के कारण उन्हें अंदर देख पाने में बहुत कठिनाई हो रही थी। कुछ देर बाद बड़े बड़े करघे दिखाई दिए। वहाँ कम से कम बीस बच्चे काम कर रहे थे। हर ओर ऊन के रोएँ उड़ रहे थे। विकी को खांसी आने लगी। यह हमारा कारखाना है, मलिक शान से बोला। ये बच्चे क्या इनसे काम करवाना कानून के विरुद्ध नहीं है? मेहरा जी ने कड़े स्वर में कहा। कानून? कानून क्या इन्हें रोटी देगा? मैं इनकी देखभाल करता हूँ, घर में तो ये भूखे ही रह जाएँगे। वह आदमी शेखी बघारते हुए बोला। इस बीच विकी और दिव्या बच्चों के चेहरे देख रहे थे। इनमें से अधिकतर आठ से बारह साल के थे। वे डरे हुए लग रहे थे। हालाँकि कुछ उन्हें देखकर झेपे झेपे मुस्कुराए भी। उन्हें काम बंद किए देखकर मलिक उन पर ज़ोर से चिल्लाया, अपना काम चालू रखो, समय बर्बाद मत करो। बच्चे ऊन कातने और बुनने में फिर जुट गए। केवल एक पतला सांवला लगभग दस वर्ष की आयु का बालक उन्हें बराबर देखे जा रहा था। दिव्या उसके पास गई। उसने आशा भरी आवाज़ से पूछा।
अज़ीज़,
बच्चे ने झिझक कर सिर हिलाया और चौंक कर उसे देखने लगा।
तुम हमें नहीं जानते, तुम्हारे सपने ने ही तो हमें यहाँ बुलाया है।
बच्चे के मुख पर एक हल्की सी मुस्कान तैर गई।
तुम आ गए, सच में आ गए?
उसे अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उस बच्चे से बात करते देख श्रीमती मेहरा उनके पास आई।
दिव्या, कौन है ये?
उन्होंने उत्सुकता से पूछा।
माँ, यही है अज़ीज़, जो कालीन के माध्यम से हमसे बातें किया करता था।
श्रीमती मेहरा आश्चर्य से अज़ीज़ की ओर देखने लगी।
क्या तुम सच में इनसे बातें करते थे?
अज़ीज़ नीचे देखने लगा, बोला।
मैं तो बस अपने आप से बातें करता था। काम के समय मैं कई बार ऐसा करता हूँ, विशेष रूप से तब जबकि मुझे घर की याद आती है।
श्रीमती मेहरा ने अज़ीज़ का हाथ अपने हाथों में ले लिया। उसके हाथों में गहरे घाव थे।
ऊन काटते समय हमारे हाथों में ऐसा हो जाता है।
उसने हिचकते हुए बताया। श्रीमती मेहरा ने पूछा,
तुम्हारा घर कहाँ है? बिहार में। मलिक हमें चार साल पहले यहाँ लाया था। उसने अच्छा वेतन और खाना देने का वादा किया था। मेरे घर वाले बहुत गरीब हैं, इसलिए वे तैयार हो गए, लेकिन ये हमें पैसे नहीं देता, भूखा रखता है और मारता है। उसने एक साल बाद घर भेज देने को कहा, लेकिन मैंने अपनी माँ को चार साल से नहीं देखा।
अज़ीज़ का चेहरा सिकुड़ने लगा था। तब मेहरा जी भी वहाँ आ गए थे।
यही है अज़ीज़।
श्रीमती मेहरा ने बताया। मेहरा जी ने उनकी ओर आश्चर्य से देखा। श्रीमती मेहरा ने उन्हें अज़ीज़ की कहानी सुनाई। मेहरा जी सहम कर बोले, ऐसा लगता है कि ये आदमी इन बच्चों से गैर कानूनी ढंग से काम करवाता है। अगर हम अभी कुछ करेंगे तो उसे संदेह हो जाएगा और वह इन्हें छिपा देगा। हो सकता है कि पिटाई भी करे। हम वापस जाकर अधिकारियों से बात करेंगे। सिर्फ़ अज़ीज़ को ही नहीं, बल्कि सारे बच्चों को मदद की ज़रूरत है। मेहरा जी अज़ीज़ की तरफ़ मुड़े और प्यार से बोले, मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें जल्दी ही यहाँ से ले जाऊँगा। तुम धैर्य रखो और इस बारे में किसी को मत बताना। ये रहा मेरा पता। आवश्यकता पड़ने पर वहाँ आ भी सकते हो। अज़ीज़ ने सिर हिलाया। मलिक वापस आ गया। वह किसी ग्राहक के पास बाहर चला गया था। जब उसने मेहरा जी को अज़ीज़ से बातें करते देखा तो उसे कुछ संदेह हुआ। उसने पूछा, आप क्या इसे जानते हैं? नहीं। जो कालीन ये बना रहा है हमें अच्छा लगा। मेहरा जी ने कहा, हाँ हाँ अच्छा काम करता है। थोड़े सपने अवश्य देखता रहता है। मलिक ने उत्सुकता से कहा, मैडम को जो कालीन पसंद आया था, उसके बारे में क्या विचार है आपका? मेहरा जी ने जवाब दिया, असल में हमें वह ज़्यादा अच्छा लगा, जो वह बच्चा बना रहा है। हम चाहते हैं कि आप उसे हमारे लिए रख लें। ज़रूर ज़रूर। मलिक प्रसन्नतापूर्वक बोला, बस एक सप्ताह में तैयार हो जाएगा। वापस आते समय रास्ते में विकी ने पूछा।
उनकी सहायता के लिए हम क्या करेंगे?
उनके पिता ने कहा, मैं श्रम आयुक्त को सूचना दूँगा, वह ज़रूरी कदम उठाएँगे।
घर पर भी बच्चे अज़ीज़ के बारे में सोचना बंद नहीं कर पाए। हर रोज वह उसे खुश करने के लिए कालीन के ज़रिए उससे बातें करते थे। एक दिन सुबह उनके पिता ने उन्हें अखबार के पहले पन्ने पर छपी खबर दिखाई। उसमें लिखा था, स्थानीय कालीन कारखाने पर छापा, दस बच्चे मुक्त। करघों पर काम कर रहे बच्चों का फ़ोटो भी था। विकी और दिव्या उत्सुकता से बच्चों के चेहरे पहचानने लगे।
इसमें अज़ीज़ कहाँ है?
दिव्या ने पूछा।
ये रहा।
माँ ने जवाब दिया। तभी किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। बच्चे दौड़ कर गए। दरवाजे पर अज़ीज़ अपने माता पिता के साथ खड़ा था।
मेरे अब्बा और अम्मी से मिलो। ये मुझे घर ले जाने आए हैं। मालिक को आदेश मिला है कि वह हम बच्चों के बदले हमारे पिताओं को नौकरी दे। वह भी पूरी तनख्वाह पर। अब मैं स्कूल जा सकूँगा।
उसकी माँ ने कहा।
बच्चों, धन्यवाद। नहीं, धन्यवाद तो अज़ीज़ के जादुई कालीन का किया जाना चाहिए।
और सब हंसने लगे। सब प्रसन्न जो थे।
मूल्य, सहृदयता, सामाजिक जागरूकता, सहानुभूति।